फिर से चले वसीम यासर के लिए लेंग डिलवरे थी पेज़ दियाए बूड़ी लाइन के भार शेरन के लिए इसी के साथ 50 रन मुकमल किये ये देखे एनाम लेके मन्जूर जा रहे है पाशो रुपए का एनाम यासर के लिए दोड लग सारे दर्शकों को अब आए अगले बले बाज यासर ये भी लेफ्ट हैंड़ है जी याँ बायाद के बले बाज है सामना करेंगे आशिक का अब यहां से हम ये महसूस कर पा रहा है कि डी सी सी डब के जो फिल्डर से हमकी बोड़ी लेंगवेज एक दम से चैंज हो गई है क्योंकि पूरी तरह से अब मैच उनके हाथ में आ चुका है ये देगे है पहली गैंड आफसाइड के काफी बाहर अमपायर शबीर बट का इशारा वाइड आशिक चले अब यासर के लिए जो एब एबी आया बले बाजी करने के लिए डिफेंसिव अंदाज में कहला जान फिल्डर के पास गई थी गैंड उन्हें गैंड को फिल्ड किया हन नहीं बनेगा और एक मरतबा आशिक चले यासर के लिए ये देखिए खराब गैंड पुल शॉर्ट के लाए गैंड गया बूंडी लाइन के बार छे रन के लिए बैतरीन फ्रोग के लाए यासर ने सीडे चेरन के लिए मेर आशिक लिखरे लाव युदादा लाव यू तू ये देखिए फिर से उठा दिया है लेकिन फिलर गैंड के पीचे है इरचाद उन्होंने घ्यांट को फिल्ड किया अब खाली एक रण मिलेगा महफूज का सामना करेंगे अब यासर वसलिप को काट के पॉइंट पॉजिशन पे लाए गया सईथ कमर को राजा रशीद को यहां से अपनी टीम को समालना होगा क्योंकि इनके पास काफी ज़्यादा एक्सपिरियन्स है एक्सपिरियन्स प्लियर है काफी ज़्यादा किरकट खेल चुके है काफी सारे कलब उसके साथ इन्होंने खेलाया और इनके उपर अब जिम्मेदारी है पिछले मैच में भी हमने देखा था थोड़ी सी लड़ खड़ाई थी सिके विजन की टीम फिर अपने उपर राजा रशीद ने जिम्मेदारी ली थी और जीट से हम किनार करवाया था अपने टीम को माफोस तैयार अब यसर के लिए यह देखिए यसर के लिए गैन थी हवा में गैन जरूर थी लेकिन फिर नहीं पहुच पाए दोड़ पड़े थे सोहेल गैन के पीछे लेकिन नहीं कैच कर पाए गैन चली गई बोड़ी लाइन के भार चार रन के लिए वेहतरी इंच ट्रोक था इस अवर की अभी तीन गैन दे हो चुकिया है मैं पूचे ले याम बेर को क्रास किया सामना करेंगे यासर उठा दिया है लेक्साइड के और और ये बहुत बड़ा च्छका गेंद गई हैं शिपेडम से बाहर मेरे ख्याल से इतना बड़ा च्छका इस ग्राउंड में पहली बार हुआ है ये देखिए एतनी देर में एक लंबा च्छका जड़ लिया है यासर ने अभी इनायद कोमेंट कर रहे थे यासर में दामे जी हाँ जो च्छका हमने देखा शायद अब गेंद भी नहीं मिलेगी इतनी दूर गई है गेंद स्टेडियम से बाहर च्छेरन के लिए महफोज और एक मरतबा यासर के लिए चले अच्छी गेंद पढ़ने के बाद अच्छनक राइस हुई थी गेंद भीट किया बले बाज को रिकाट कीपर के पास गई गेंद अब आखरी गेंद होगी इस ओर की शाकत कूल भाई मैच कहां पर ग्रीन पारक स्टेडियम हाकुरा में मैच है मज़ा आने वाला इस मैच में अब यहां से क्योंकि यासर ने अब अरफतार पकड़ ली है फिर से बीट हुए अपील कर रहे है विकाट की पर लेकिन किस बात की अपील कर रहे है नहीं समझ पा रहे है और समाप अब यह जवाब स्ट्रोंग यह जवाब श्रूग शीने बॉंड याइन जो रहे हैं चैरन के लिए यह अर्गनेजर उसको गेंदू का डिबा अमपैर्स के पास ही रखना होगा शायद दूसरी जैन चली गई है बॉंडी लाइन के बार फिर से शायद गया नहीं मिलेगी फिर से इतना लंबा चका गया है यासिर के बले से कि अधिए ज्यादा पावरफुल बले बाज है और अभी नहीं गैन को डाला गया है अब यासिर गैन को चक करना चाहते है यासिर फिर से तयार है कि सामना करेंगे आशिक का है मलेना गवा आशिक को अपना और यहां थिर से मोड़ना चाहते थे लेकिन पूरी तरह से कनेक्ट नहीं हुई भले से जयाद इसकी बदावलत खाली एक रण मिलेगा कि फिर से यासिर रहेंगे स्ट्राइप पर कि स्ट्राइप पहली मरतबा पहली जैंद लेके यासिर के लिए लेक साइड के बार वाइड का इशारा अमपैर का शाकत कूल बहुत अच्छी केमेंटरी शुक्रिया बोलने के लिए वाइड से शुरुवात किये स्ट्राइब क्योंकि जानते हैं सामने एक दिगज खिला डिया पिर से उठा दिया है कि बैसरी शॉट के लाएगा जैन जाएगी बोंडी लाइन के बाहर चार रन मिलेंगे जिस तरह से बले बाजी कर रहे है यासिर ऐसा लग रहा है कि यहां से सिकेविजन की टीम मैस को खा जाएगी अच्छी स्टीम ही लग रही थी डी सी सी डव की टीम लेकिन यासिर ने थोड़ा सा परिशान करके रखा है सारे गेंद बाजूं को स्लोवर अपसाइड के बार उठाना चाहते थे लाठी विकट की पर चुस्ती थे विकट के पीछे स्टंपिंग के लिए गए थे लेकिन देखा था सत्थर वाय शायद स्कोर उस्ताड आही लिख रहे है शायद सत्थर वाय स्कोर पुरा भी पता नहीं है इस और के बाद अपडेट दिया जाएगा इसके बाद ढ्रिंकस ब्रेक भी होगा तो उसी वक्त दर्शकों का भी नजारा करवाया जाएगा बाद रूप अस्सलाम आलेकुम सर्व आलेकुम सलाव स्वेल चले यासिर के लिए फिर से लेना चाहते तेश्य ट्रोक भले के उपरी इसरे से लगी गैंद यह के पास गैंद जब तक जाती और फिल्ड की जाती गैंद एक रण बनाने कम होका था हो इसका शुक्रिया हमारे साथ जुडने के लिए गुजार इसे लाइव वीडियो को शियर भी करें नगेट यो विकट के लिए गए थे लेकिन राजा रशीद पहले क्रेश के अंदर बैटे थे कोई नुक्सान नहीं होगा शेक श्पाक स्कोर अपडेट 76 हुआ स्कोर ये देखिए स्लोवर डिल वरी थी वेट किया यासिर ने भेज़ दिया फिल से बूंडी लाइन के बार छे रन के लिए अब गैंडे कहां से लाई जाएगी 82 हुआ स्कोर दस वर की समाफ़ती के बाद पांच के लाड़ी आउट हो चुके है अब ध्रिंक्स ब्रेक होगा अब मुदसर को लाए गया गैंड़ बाजी के लिए उनका खाली एक वर बचा हुआ है वह वर ढलवाएंगे इने कप्तान इसे यासिर रहेंगे सामने ठीक है इसके लाड़ी दभा होए गैंड़ बाजों के उपर यासिर का मन्जोर आमन ने पांशो रुपए का इनवाम रखा है यासिर के उपर अगर वो पचास नल बनाते है यह देखिए आप साइड के काफी बार गैंड़ वाइड का इशारा किया है उमर ने यह देखिए रजी रशीद फिर से आए कुछ मशवरा देने के लिए यासिर को पचास न बनाने में कामियाब रहे गे तो पांशो रुपए जीते के अच्छी गैन डिफेंशन अदाज में केला पॉइंट शेतर में गयी थी वहां पे गैन को फिल्ड किया गया कोई रन नहीं मिलेगा अब मैच में मज़ा रहा है दम दिखा रही है दोनों टीम्स वहां डगा उडगर देखा जाए डी सी सी डव का और सकैविजन का तर्शक अपनी अपनी जगा ताइना आते तालिया बजा रहे है अपने प्लेयर्स के लिए यह देखिए जोरदार प् पहुच पाएंगे चारण पैसरी इन स्ट्रोक खेला था चालीस पे पोच्च चुके यासिर दस रंदूर अदर शेटक से अधियान वेवा स्कूर नाइंटी टू पैड लाइन पे गैंद लेकिन लेक साइड के काफी बार गैंद थी उठाना चाहते थे गैंद को नाराज लग रहे है अपने आपसे यासिर क्योंकि गैंद बले पे नहीं आई थी और एगैंद उठाना चाहते थे लेकिन लो बॉल का इशारा अमपैर का प्री हिट मिलेगी यह देखिए धगाउ डगर देखा जाए सिकए विजन का धालिया भजा रहे है अब यासिर के लिए क्योंकि 93 अब स्कोर बढ़ चुका है जो पारी यासिर ने अपने टीम के लिए आज खेली है यकीनन मैच विनिंग पारी हो सकती है यह अगर सिकए विजन ये मैच जीतने में काम्याब रहेगी यासिर ये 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 फ्रीट थी उठा दिया है बोड़ी लेंगे बार चेरन के लिए लंबा स्ट्रोक चट दिया है खाली चारन दूर अपने अर्दरशतक से अब यासिर वान मैन शो यासिर इस ऑन फायर वाड़ा बैटिंग ही इस प्लेइंग चारन दूर अपने अर्दरशतक से स्कोर है निन्या अन्वे 99 बैड लाइन पे फिर से गैंध थी लेकिन भले पे फिर से गैंध नहीं आई फिर से यासिर नाराज लग रहे अपने आप से अभी ए गैज भाकी यह सुवर की स्कोर और मैंट 99 फोर दे लास अपाय विकट्स निन्या नेरन वाइश स्कोर क्या हुआ 99 अर्मान वसीम लिग्रेटे स्कोर क्या हुआ 99 फोर फिर से चले वसीम यासिर के लिए लेंग डिल्वरे थी पेज़ दिया बूडी लाइन के भार शेरन के लिए इसी के साथ पच्चास रन मकमल किये ये देखे एनाम लेके मंजूर जा रहे पांश रुपए काया नाम यासिर के लिए दोड़ लग सारे दर्शकों को और जे मेर रखे यासिर के ये पांश रुपए मंजूर तेखते अब क्या होगा चासे दिकन बना चुके यासिर छे चके जड़ चुका है उसमें से पांच जो चके उनने जड़े थे काफी लंबे थे पांच गेंदे गुम हो चुकी है अब फिल्डिंग को एड़्जस्टर कर रहे है इर्शाद देखते है इर्शाद का एक्सपिरियंस काम आएगा या यासिर की गातक बले बाजी कौन जीत पाएगा इस मकाबले को फिर से अच्छी गैंद घुमाना चाहते थे पढ़ने के बाद राइस हुई टी गैंद कहीं विकट कीपर के दस्तानों में चले और गैंद लेके यासिर ने डिफलेक्ट किया गैंद को सहीद कमर वहां पे ताहिनात है उन्होंने गैंद को फिर्ड किया और यह मरतबा चले सहीद सुजा यासिर के लिए हवा में गेंद देखना होगा और कैच हो गए वापाद जाएंगे यासिर और एक विकट हासिल की है जिस बात का मैं जिकर कर रहा था वही हुआ यासिर की विकट हासिल हुई है डीशी सी डप को यह देखिए धाद दे रहे यासिर को क्योंकि एक बड़ी पारी खेली है आज अपने टीम के लिए मैच विनिंग पारी अगर स्काइविजन वाकुरा यहां से जीतने में कामियाब रहेगी